और चलिए अब बात करेंगे Himachal में G-20 सम्मेलन की दो बैठकें। जी हां, आज और कल धर्मशाला में बैठकें होंगी। G-20 देशों के शीर्ष अधिकारी इस बैठक में शिरकत करेंगे। संसदीय क्षेत्र में बीजेपी नेताओं की ड्यूटी लगाई गई है। ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं, संसदीय क्षेत्र में बीजेपी नेताओं की ड्यूटी लगाई गई है संसदीय क्षेत्र में और G-20 की बैठकें जो कि दो दिन जारी रहेंगी। तो इस बार G-20 की अध्यक्षता भारत कर रहा है। आज और कल धर्मशाला में ये बैठकें रहने वाली हैं। बड़ी खबर आपको बता दें, तो आज भी बैठक होगी और कल भी ये बैठक रहने वाली है। खबर पर अधिक जानकारी के साथ लाइव संवाददाता मनोज हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनोज, तो देखिए लगातार बैठकें इससे पहले प्रशासन की ओर से की जा रही थी, नेताओं की ओर से की जा रही थी, ताकि जो G-20 की ये बैठकें हैं ये बेहद खास एटमॉस्फेयर में, एक खास वातावरण में रहे। Himachal pradesh यहाँ पर पहुंचे हैं, मौसम का जो मिजाज है वो भी बदल चुका है। ऐसे में इस बैठक को लेकर जो तैयारियां की गई थी धरातल पर कितनी दिखाई दे रही है जब वो दिन आ गया है तो?
बिल्कुल दीपशिखा, देखिए आज G-20 की बैठक जो है वो कुछ देर बाद धर्मशाला में शुरू हो जाएगी। इससे पहले अगर तैयारियों की बात की जाए दीपशिखा, तो पूर्ण रूप से तैयारियां जो है वो पूरी कर ली गई थी। पिछले कल सुबह सात बजे पहला डेलीगेट्स यहाँ पहुंचा था। उसके बाद डेलीगेट्स के आने का सिलसिला शुरू हो गया और उनका स्वागत जो है वो पारंपरिक तरीके से किया गया। डेलीगेट्स बहुत प्रसन्न नजर आए हैं। हालांकि उन्होंने मीडिया से बात तो नहीं की, लेकिन जो चेहरे से खुशी झलक रही थी उनको Himachal के जो वातावरण है उसको देखते हुए, साथ ही साथ जो संस्कृति और लोक लोक राजभाषा के जो लोगों ने जो स्वागत किया है, साथ ही साथ जो नृत्य उन्होंने साथ में किया, वो कहीं ना कहीं एक देखने वाली झलक थी कि जो लोगों के साथ उन्होंने नृत्य कर किया और गग्गल एयरपोर्ट पर उनका जोरदार स्वागत हुआ। उसके बाद उनको बसों के माध्यम से जो है वो होटल रेडिसन ब्लू में पहुंचाया गया। तो कल कुदरत ने भी अपना जो एक अलग निखार दिखाया है, तपती गर्मी से जो है वो राहत दिलाई, बादल घने छाए हुए थे, उस अच्छे वातावरण में वो वहाँ लैंड किए हैं और देर रात को बारिश हुई है। तो एक उम्मीद जताई जा रही है कि जो ये बैठक होने जा रही है ये कहीं ना कहीं एक सफल बैठक होगी, क्योंकि बीस देशों के डेलीगेट्स यहाँ पहुंचे हैं और इन himachal pradesh में ये बैठक हो रही है, धर्मशाला में ये बैठक हो रही है और भारत इसकी अध्यक्षता कर रहा है। तो एक अपने आप में एक बड़ी बात हो जाती है कि भारत जो है वो G-20 की अध्यक्षता कर रहा है और himachal pradesh के धर्मशाला में ये बैठक हो रही है, तो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। दीपशिखा।
आ, बिल्कुल, यानी कि मनोज, कुल मिलाकर himachal pradesh की जो खासियत है, यहाँ का जो मौसम है, जो मौसम का मिजाज है, लगता है कि उसने खुद विदेशी मेहमानों का यहाँ पर जमीन पर उतरकर स्वागत किया है। अब ऐसे में G-20 की बैठक जो रहने वाली है, इसमें कौन-कौन से मुद्दों को लेकर बातचीत भी की जाएगी?
दीपिका, देखिए G-20 की बैठक जो है वो कुछ देर में शुरू हो जाएगी। होटल रेडिसन ब्लू में ये बैठक जो है शुरू होनी है और जहां एक परिवार, एक सदस्य और एक देश या एक कुटुंब की बात की जा रही है तो सभी मुद्दे जो हैं वो इसमें रखे जाएंगे। सबसे पहले जो है वो जो आर्थिकी को मजबूत कैसे करना है और किस तरह से अगर हालात खराब होते हैं तो सभी देश मिलकर एक दूसरे की हेल्प कैसे करेंगे, इन मुद्दों पर चर्चा रहेगी। साथ ही साथ इनका अभी शेड्यूल जो है वो जारी नहीं किया गया है, थोड़ी देर में शेड्यूल इनका आ जाएगा, फिर पता चल पाएगा कि कितनी बैठकें जो है आज होनी है। हालांकि तीन बजे के वक्त जो है इन्होंने इनके सेक्रेटरी जो है वो प्रेस को ब्रीफ करेंगे। किसी भी मीडिया कर्मी को जो है वो बैठक के अंदर जाने की अनुमति नहीं दी गई है। हालांकि हॉल में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हॉल बनाया गया है वहां तक ही मीडिया जा पाएगा। तो तीन बजे जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से पता चल पाएगा कि आखिर किन किन मुद्दों पर चर्चा हुई है और किन विषयों को लेकर के जो है वो गंभीरता दिखाई गई है, क्योंकि बीस देशों के डेलीगेट्स यहाँ पहुंचे हैं और जो बैठक होनी है वो सभी मुद्दे जो है वो आपस में डिस्कशन किए जाएंगे। ऐसे में जो है जिला प्रशासन की ओर से पूरी तैयारी कर ली गई है। चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात किया गया है और कोई भी सेंधमारी ना हो सके इसके लिए जो है वो अतिरिक्त पुलिस बल भी यहाँ पर तैनात किया गया है। तो तीन बजे जो प्रेस वार्ता होनी है उसी में पता चल पाएगा कि आखिर किन मुद्दों को लेकर के चर्चा हुई है और क्या-क्या मुद्दे जो है वो भारत के या देश के जो रखे हुए हैं उन मुद्दों में उन किन उन मुद्दों पर जो चर्चा हुई है वो तीन बजे के बाद ही पता चल पाएगा। दीपिका।